नमस्कार। एक तरफ कोरोना की महामारी और दूसरी तरफ बाढ़ का कहर, और अब एक इमोशनल एंगल सुशांत सिंह राजपूत का। इस बीच में बिहार की राजनीति कहाँ जा रही है, क्योंकि आने वाले एक दो महीने में चुनाव हो सकते हैं। चुनाव आयोग अपनी एक जो बिहार में जाकर के सर्वे करना था, अधिकारियों से मिलना था, वो काम कर चुका है और आने वाले कुछ दिनों में इस बात का ऐलान हो सकता है कि बिहार में चुनाव कब होंगे। लेकिन बिहार में चुनावी सरगर्मियां क्या हैं, क्या हालात हैं, लोग क्या सोच रहे हैं, किस तरीके के मुद्दे हावी होंगे, या फिर जिस तरीके से एक परंपरा चली आ रही है जातिगत आधार पर वोटिंग की, वही शुरू रहेगी, वही जारी रहेगी। इन सारे मुद्दों पे हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार अरविंद मोहन जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सर, भूमिका तो मैंने बता दी, जो हालात अभी आपको दिख रहे हैं, जो चुनावी सरगर्मियां इस वक्त होनी चाहिए, उसमें क्या आपको लगता है कि नीतीश कुमार थोड़े से घबराए हुए हैं? एक तरफ कोरोना काल में जो सरकारी इंतजामों की बदहाली की विपक्ष ने जो तस्वीर रखी है और जिस तरीके से हमलावर रहा है विपक्ष नीतीश कुमार पर, अब उनको लगता है कि सुशांत के मुद्दे के तौर पर एक संजीवनी मिल गई है।
विपक्ष आप कह रहे हैं बार बार, मुझे विपक्ष दिखाई नहीं दे रहा है। लोग ज़रूर दिखाई दे रहे हैं कि कोरोना और बाढ़ दोनों से लोग त्रस्त हैं और लोगों को जो सुशासन का नाम नीतीश कुमार के साथ जुड़ा हुआ है उसकी सच्चाई समझ में आने लगी है। नीतीश कुमार को पंद्रह साल राज करते हो गया, पंद्रह साल कोई बहुत कम अवधि नहीं है, एक जनरेशन पूरा खड़ा हो जाता है। शुरू के दो तीन साल नीतीश कुमार ने सचमुच काम भी किया काफ़ी बिहार में, और उस समय लग रहा था कि बिहार सुशासन की ओर जा रहा है। लेकिन आज की तारीख में आप मुझसे पूछेंगे या बिहार के लोगों से किसी से भी पूछेंगे तो वो ये कहेगा कि मुख्यमंत्री महाराज को बिहार में कोई रुचि नहीं है। कुछ भरोसे के ब्यूरोक्रेट्स जो एफिशिएंट हैं कई लोग उसमें, मैं ये नहीं कहूँगा कि वो कोई इनकम्पिटेंट लोग हैं, लेकिन उनके भरोसे उन्होंने राज छोड़ के और बाकी अभी निकलना उनके लिए एक समस्या थी और लोग गिन रहे थे कि किस किस दिन वो घर से बाहर निकलते हैं। इसी कोरोना में हम देख रहे हैं कि पड़ोस के योगी, दिल्ली के अरविंद केजरीवाल, ये सब लोग कितना एक्टिव हैं और किस तरह से रोज़, मेरे ख्याल योगी कोई दिन ऐसा नहीं है कि बैठे हुए हों। योगी के सारे प्रशासनिक फेलियर को मैं नज़रअंदाज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अपने भर तो वो लगे ही हुए हैं, जान लगा के लगे हुए हैं।
बिल्कुल।
अरविंद केजरीवाल खुद बीमार पड़े, स्वास्थ्य मंत्री बीमार पड़ा, इसके बावजूद अरविंद केजरीवाल किसी दिन नहीं बैठे हैं। सारी असहमति के बावजूद मैं कहूँगा कि इस तरह के मुख्यमंत्री और उनकी तुलना जैसे आप नीतीश कुमार से करिए तो
नीतीश जी भी निकले थे लेकिन पर्दे डाल दिए गए थे।
तो इसलिए नीतीश कुमार उस हिसाब से तो लोगों का अनुभव बहुत ही खराब है और सारे जो सुशासन है उसकी पोल खुलती दिख रही है अभी।
लोग उबे हुए हैं बहुत बुरी तरह से। उसमें सुशांत सिंह का मामला जिस तरह से लपका है और बिहार के लिए सिंबॉलिज्म की लड़ाई अगर आप देखेंगे तो ये उस दिन से शुरू हो गई लगती है कि जिस दिन स्ट्रीट फूड फेस्टिवल में जाके प्रधानमंत्री लिट्टी खाते हैं या गमछा, मास्क की जगह गमछा ओढ़ते हैं, <coughs> तो ये सब चीज़ें लटके झटके चल रहे हैं। उस तुलना में सुशांत सिंह का मामला तो थोड़ा ज़्यादा बड़ा है और उसमें कई पेंच हैं। और दूसरा ये है कि उस लड़के के साथ बिहार की भावनाएं जुड़ी हुई हैं, कम से कम नौजवानों की भावनाएं जुड़ी हुई हैं। जो नौजवान, मैं कहूँगा कि आज के तारीख में राम मंदिर से भी दूर हो रहा है, उसको राम मंदिर भी उतना अट्रैक्ट नहीं करता है, लेकिन उसको सुशांत की मौत का मसला अंदर से हिलाता है कि एक नौजवान हमारे बीच का जाके अगर सफल हो रहा था तो वहाँ किस तरह से मरा और मरने के लिए कौन चीज़ें जिम्मेवार थी। और अब जो लड़ाई चल रही है उसमें भी बिहार वर्सेज महाराष्ट्र अगर बन रहा है तो वो भी उस लड़ाई का एक हिस्सा बनता दिख रहा है। तो ये मेरे ख्याल से नीतीश कुमार, एनडीए, इन सब के लिए थोड़े राहत की चीज़ है कि कोरोना और बाढ़ से जो उनकी धुनाई हो रही है अपने आप, कोई विपक्ष नहीं कर रहा, उसमें ये एक राहत का मसला है।
ये एक इमोशनल एंगल तो है सुशांत सिंह राजपूत वाला, उत्तर भारतीय और महाराष्ट्र वाला, मराठी वाला एंगल वहाँ शिवसेना और राज ठाकरे ने भी भुनाने की कोशिश की। बिहार में भी एक इमोशन का मुद्दा रहता है, एक बिहारी भाव जगता है, उसमें सुशांत सिंह राजपूत एक युवा कलाकार, बिहार का एक उभरता हुआ सितारा, आज तक उस लेवल पे मनोज बाजपेयी और पंकज त्रिपाठी भी उस लेवल एक बेहतरीन अदाकार हैं, लेकिन उस लेवल पे इस मुद्दे पे हम आपसे बात करेंगे। लेकिन मैं थोड़ा सा पीछे ले चलता हूँ। आपने कहा कि आपको विपक्ष नहीं दिखाई दे रहा है, मैं अगर कहूँ कि मुझे तो एनडीए भी एक साथ नहीं दिखाई दे रहा है। चिराग पासवान आज के डेट में अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रेस को एक इंटरव्यू देते हैं और उनसे ये कहते हैं कि बिहार में कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जो है वो लागू होना चाहिए, एजेंडा नीतीश जी अपने एजेंडे पे चल रहे हैं, एलजेपी जो है वो सारी सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर चुकी है, कर रही है। ये चिराग पासवान बोल रहे हैं, बीजेपी बुलवा रही है या क्या है?
नहीं, चिराग पासवान और रामविलास जी का जो की राजनीति है उसमें इस तरह की बातें अलायंस के पहले, सीट बंटवारे के पहले कहना, लोकसभा चुनाव के समय भी हमने ये देखा है। तो इसलिए ये बार्गेनिंग का भी एक हिस्सा हो सकता है, एक जेन्युइन कोशिश पैरेलल खड़ा होने की भी। हम सब जानते हैं कि रामविलास, लालू और नीतीश ये तीनों राइवल रहे हैं एक दौर में, और उस लड़ाई में रामविलास बाहर हुए हैं। और अब आप मुझसे पूछिएगा कि तीस साल इन लोगों का अनुभव देखने के बाद, इन दोनों का पंद्रह पंद्रह साल का देखने के बाद, तो मुझे लगता है कि रामविलास जी में चाहे जितने भी अवगुण हों और जो भी हों, शायद शासन चलाने की बात होती तो रामविलास जी का परफॉर्मेंस पंद्रह साल का इससे ज़्यादा रिजल्ट वाला होता।
क्योंकि उनको समझ है शासन कैसे चल, वो समझ नीतीश कुमार में भी लग रहा था। लेकिन रामविलास जी मेरे हिसाब से आज तीस साल बाद आप पूछेंगे तो मुझे लगता है कि अगर रामविलास जी को पंद्रह साल मिला होता तो वो कंपेरेटिवली बेहतर एडमिनिस्ट्रेशन चला के दिखाते, वो और क्या क्या करते, इन सब चीज़ों की कल्पना हम कर सकते हैं। लेकिन अगर शासन ही की बात है तो मुझे लगता है इन तीनों पोटेंशियल अगर कैंडिडेट्स में तो एक वो भी अभी अंदर हो सकता है कि एलजेपी के अंदर वो चीज़ पड़ी हो कि हम फिर दलित मुसलमान और ये अलायंस बनाएंगे और फिर कुछ क्रिमिनल्स की मदद लेंगे, कुछ पैसे का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अभी जो चिराग कर रहे हैं, चिराग ने इसके पहले ऐसा कुछ भी बिहार में नहीं किया है जिससे वो पूरे बिहार में लड़ने की उनकी कोई हैसियत हो या कोई ताकत हो। जो भी उनके रामविलास जी के बनाए लोग हैं, वो लोग भी उनके अंधा परिवार, उनका परिवारवाद तो शायद सबसे ज़्यादा है, तो उसमें बाकी जितने भी लोग थे वो सब निकल गए। बल्कि वो अनिल यादव, अनिल ये साधु जो उनका दामाद है, वो तो बागी होके लड़ा और फिर उस चक्कर में वो बेबी का टिकट कटा और फिर वो बागी होके जीत गई। तो परिवारवाद तो उनसे ज़्यादा किसी ने नहीं किया। तो इस चक्कर में जो भी उनके भरोसे के लोग थे वो सब लोग टूट के बाहर हो चुके हैं। तो अब आज के तारीख में चिराग अगर ये बोल दें ठीक चुनाव के पहले कि हम पूरे राज्य में लड़ना चाहते हैं, तो मुझे उसकी कोई दूर दूर तक संभावना नहीं दिखाई देती। उल्टा बीजेपी ज़रूर तैयारी ये करती रही है कि हर सीट पे उसके लोग हों, हर बूथ पे उसके लोग हों। अमित शाह ने भी जो पहली अपनी रैली की वर्चुअल, उस रैली में हर बूथ पे लोग पहुंचे हुए थे, हर बूथ पे टीवी था, हर बूथ पे उनका संदेश गया। तो तैयारी बीजेपी ने की है। तो नीतीश कुमार और इसमें अगर कोई खटपट दिखे तब तो एक चिंता की बात है। अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा है और मेरे ख्याल से अमित शाह अगर कहेंगे, नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि हम साथ लड़ेंगे, तो ये भरोसा करना चाहिए कि ये अलायंस स्मूथली बन जाएगा, सीटों का बंटवारा इशू नहीं होगा। अगर एलजेपी को थोड़ी बहुत नाराज़गी होगी तो कुछ देर लेके उसको सुलझाया जा सकता है। इतनी नाराज़गी अगर होती है कि वो बाहर चले जाएं तो फिर पॉलिटिक्स में नए तरह की गुंजाइश बनती दिखेगी। अभी आज के तारीख में एनडीए में मेरे ख्याल से तो कुछ नहीं।
हाँ, कहने के लिए तो बीजेपी जो है वो ये कह रही है कि नीतीश कुमार ही उनका चेहरा होंगे, उधर कांग्रेस भी कह रही है कि वो आरजेडी के साथ रहेगी, लेकिन बीजेपी के अंदर खाने की जो तैयारियां रही हैं या जैसे हैं आपने बताया, सुशील कुमार मोदी कहते हैं कि आज की डेट में अस्पतालों की बात जब आती है तो सुशील कुमार मोदी कहते हैं कि लालू यादव ने अपना मंत्रिमंडल बड़ा रखा, अगर उस समय वो अस्पताल बनवाते तो। इस तरह की बातें आज पंद्रह साल से आप सत्ता में हैं और आज आप कर रहे हैं, क्या ये जनता पे कुछ नेगेटिव इफेक्ट नहीं डालेगा?
देखिए, बीजेपी का की तैयारी मैंने आपको कही, बीजेपी के पास सबसे ज़्यादा बड़ी दिक्कत आज की तारीख में ये हो गई है कि एक भी नेता नहीं है।
और जिस सुशील जी को मैं तो चौहत्तर से जान रहा हूँ और मुझे लगता था, बल्कि पिछली बार तक मैं इस बात के लिए अपने दोस्तों में भी लड़ता था कि सुशील मोदी को बीजेपी क्यों नहीं प्रोजेक्ट कर रही है, खाली अमित शाह को पसंद नहीं आया चेहरा तो उनको प्रोजेक्ट न किया जाए। लेकिन इस बार के सरकार में टोटल बीजेपी के जो मंत्री आए हैं उनमें से ज़्यादातर इतने बड़े फेल्योर साबित हुए हैं, इंक्लूडिंग सुशील मोदी, स्वास्थ्य मंत्री पांडे, ये सब ये सब लोग फेल्योर साबित हुए हैं।
मंगल पांडे,
उसके तुलना में तो नीतीश जी के मंत्री ज़्यादा बढ़िया काम कर रहे हैं। तो बीजेपी के पास संकट है। जिस गिरिराज सिंह के नाम पे जब तक नाम सुन, वो तो नीतीश जी से भी ज़्यादा गायब रहे हैं, उनके लिए तो पोस्टर चिपक रहे हैं। तो ठाकुरों की नेतागिरी हो, भूमिहारों की नेतागिरी हो, कायस्थों की नेतागिरी हो, पिछड़ों की नेतागिरी हो, बीजेपी के पास तो कोई ऐसा शकल भी नहीं है जो अपने दम पर चुनाव लड़ ले। अमित शाह और नरेंद्र मोदी के नाम पे <clears throat> पूरा बिहार जीत लिया उन्होंने। इसके बाद भी बिहार में दस सीट एमएलए का कोई जितवा ले, ऐसा मुझे एक भी बीजेपी का नेता आज के तारीख में दिखाई नहीं देता। तो अगर नरेंद्र मोदी के नाम पे ही होना है तो बूथ तक का मैनेजमेंट तो हो गया, लेकिन उससे पार्टी खड़ी नहीं होगी। इतनी बुरी हालत जनसंघ और बीजेपी की मैंने कभी नहीं देखी थी। बुरे से बुरे वक्त में भी जनसंघ बिहार में सबसे बड़ी पार्टियों में एक थी। उसके अपने नेता होते थे, उसके नेता दावेदार थे, चाहे वो मिश्र जी हों पुराने, ठाकुर बाबू हों, उसके पहले शंकर प्रसाद टेकरीवाल, जो भी नाम आपको ध्यान आएंगे वो सब अच्छे नेता थे और अपने हिसाब से अपना कद उनका था। पूरे बिहार ने उनको भरोसा किया ना किया हो, लेकिन अपने इलाके के, अपने पार्टी में, अपने सब जगह उनका कद ऐसा था कि आप उसको चुनौती नहीं। आज के तारीख में बीजेपी के पास ऐसा एक भी नेता नहीं है, सेंटर में भी कोई नहीं दिखाई दे रहा है और स्टेट में भी नहीं दिखाई दे रहा।
कोई चेहरा नहीं। हम आपने बात की ठाकुरों और भूमिहारों की, इस मुद्दे पे हम बात करेंगे। सुशांत सिंह राजपूत को लेकर के क्या नीतीश कुमार ने ये रणनीति बनाई है कि ये वोट बैंक जो लगभग साढ़े चार पाँच परसेंट होता है, ये कहीं नीतीश कुमार अपने पाले में ले पाएँ। लेकिन उससे पहले आ, मैं आपसे ये बात करना चाहूँगा सर कि पप्पू यादव इस चुनाव से पहले या पिछले चुनाव के बाद, खास करके पटना बाढ़ के बाद जिस तरीके से पप्पू यादव अपनी राजनीति करते हुए दिख रहे हैं, जनता के लिए काम करते हुए दिख रहे हैं, पप्पू यादव में कितनी संभावनाएं आप देखते हैं? और दूसरा उधर जो जीतन राम मांझी, जो अति महत्वाकांक्षी मैं कह सकता हूं उनको, इन दोनों, क्योंकि ये दोनों विपक्ष के ही पाले में जाएं, विपक्ष या आरजेडी के पाले में ही जाएंगे, आने वाले समय में भी एनडीए के पाले में मुझे जाते हुए नहीं दिख रहे हैं, लेकिन ये दोनों भी अलग अलग राजनीति करते हुए इस वक्त दिख रहे हैं, कोई भी आरजेडी के साथ खड़ा हुआ नहीं दिख रहा है। पप्पू यादव भी अगर बात करते हैं तो नीतीश और तेजस्वी दोनों को क्रिटिसाइज करते हुए दिखते हैं, जीतन राम मांझी भी ऑलमोस्ट वही बातें करते हैं। इन दोनों की क्या संभावनाएं हैं, क्या कुछ आगे हो सकता है? महागठबंधन क्या फिर बनेगा, ये लोग रहेंगे या फिर अपना वही बार्गेनिंग वाला ही इनका हिसाब रहेगा?
पप्पू यादव की पॉलिटिक्स तो मुझे नहीं लगता है कि महागठबंधन की तरफ जाती हुई दिख रही है। <clears throat> पप्पू यादव का एम्बिशन बहुत ज़्यादा है।
और जो भी कुछ वो कर रहे हैं, काम तो काफ़ी कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा सक्रिय नेताओं में वही है, लेकिन मुझे लगता है कि वो एक किस्म का इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं जिसकी फसल वो चुनाव के वक्त काटेंगे। पिछली दफ़े भी उन्होंने ये नाटक किया, हर जगह कैंडिडेट दे दिए, कैंडिडेट से पैसा लिया, फिर ये भी चर्चा थी कि और कहीं से पैसा ले रहे हैं और हेलीकॉप्टर लेके घूम रहे हैं। अब क्या उनकी हैसियत रही है, उसमें हेलीकॉप्टर का रोज़ का खर्चा कहाँ से जुटा रहे हैं? सब पार्टियां जुटा रही हैं तो वो कह सकते हैं कि उनको भी चंदा मिला, लेकिन ऐसी पार्टियों को कौन चंदा देता है अगर बार्गेनिंग न करे तो। तो ये क्या खेल होगा पप्पू यादव का, उस बारे में तो कहना मुश्किल है। लेकिन काम उन्होंने लगातार पिछले बार से अब तक सक्रिय रहे हैं बिहार
अकेले लेकिन किया है, अकेले अकेले।
अकेले।
मैं बार बार वही कहूँगा, 243 सीटें जो हैं, मतलब अकेले पप्पू यादव जो भी काम होता हुआ है दिख रहे हैं, पप्पू यादव की टीम नहीं दिख रही है, पप्पू यादव के साथ कोई और नेता किसी जिले में किसी उसमें नहीं दिखता।
जीतन राम, हाँ वही, और दो सौ बयालीस तैंतालीस सीटों के कैंडिडेट, उतना नाम उनको नहीं याद होगा, तो इसलिए वो मुश्किल आने वाली है। और वो मुख्य ताकत उनकी फिर वही रहेगी कि दूसरी पार्टियों से जो नाराज़ होंगे, जिनको टिकट नहीं मिलेगा उसको देंगे, कहीं किसी जाति का गणित लगा के किसी को टिकट देंगे, कहीं पैसे वाले को टिकट दे के कुछ पैसा ले, और इससे पॉलिटिक्स अल्टरनेट नहीं खड़ा होता कम से कम। तो अल्टरनेट के लिए आपको एक्टिव तो रहना है ज़रूर, हर सवाल पे खड़ा होना है, लेकिन टीम भी बननी चाहिए, आइडियोलॉजी आइडियोलॉजिकल पोजीशन भी क्लियर होना चाहिए, एक तरह का आपका रिकॉर्ड भी क्लियर होना चाहिए। बल्कि मैं तो कहूँगा कि बिहार की पॉलिटिक्स आज के तारीख में <clears throat> जो नए बच्चे कई आए हैं, पोस्टर वाले ही बच्चे हैं, उन्होंने ये उम्मीद जगाई है कि अब जाति धर्म से ऊपर उठिए और बिहार को के विकास के रास्ते पे ले जाना है। क्योंकि तीस साल का पिछड़ा राज भी बिहार ने देख लिया, क्योंकि अंदर एक गुबार एक था कि अगड़ों ने बिहार को बहुत नाश किया है। तो तीस साल में तो दो जनरेशन खड़ी हो गई, जिनकी पढ़ाई लिखाई, जिनका लॉ एंड ऑर्डर, जिनका इकोनॉमिक डेवलप, सब कुछ उन्होंने देख लिया कि बिहार में ये पिछड़ा शासन कितना उनको कर सकता है। अगला शासन ने अगर ख़राब किया तो पिछड़ों ने उसको बिगाड़ा है कि बनाया है। तो अब सचमुच धर्म और जाति की पॉलिटिक्स से ऊपर उठने का वक्त आ गया है। और अगर नीतीश कुमार फेल हो रहे हैं या हुए हैं, अगर लालू यादव पिछड़ेपन का निशानी बन गए हैं, पिछड़ा स्वाभिमान का वो प्रतीक थे और पिछड़ा पिछड़ेपन की निशानी बन गए हैं कि उनकी शक्ल आगे करके, उनके बेटे की शक्ल आगे करके महागठबंधन नहीं लड़ना चाहता, आज मुख्य मुद्दा वही है। <clears throat> तो अगड़ा पिछड़ा की पॉलिटिक्स, हिंदू मुसलमान की पॉलिटिक्स से बिहार ऊब रहा है और बिहार हर दफ़े नया रास्ता दिखाता है।
तो मतलब आप कह रहे हैं कि तेजस्वी और चिराग पासवान के अलावे जो एक युवा चेहरा उभर के इस चुनाव के लिए आ रहा है पुष्पम प्रिया, वो कुछ कर पाएंगे?
कर पाएंगे नहीं, लेकिन उनके प्रति उत्सुकता जिस किस्म की है, पिछले चुनाव में भी एक लड़का ऐसा आया था जो कुछ एनजीओ से उसने काम किया था, और तो उसके प्रति जिस किस्म की उत्सुकता लोगों में जग रही है, वो ये उत्सुकता बताती है कि लोग जाति धर्म से ऊपर उठना चाहते हैं।
विकास की बात तो वही कर रहे हैं।
और ऐसे बुरे अनुभव के बाद अगर न उठे, और ख़ासतौर से बिहार का वोटर न उठे, तो ये भी हैरानी की बात है।
अब ये नीतीश कुमार में ये एलिमेंट था, नीतीश कुमार को सभी जाति धर्मों का वोट मिला, लेकिन रिजल्ट उन्होंने क्या दिया? लालू यादव ने पिछड़ा मूवमेंट मान लीजिए एक कंसोलिडेशन किया, उससे कम्युनलिज्म से भी लड़ने की कोशिश की, लेकिन कुल मिला के फिर उन, उनका रिजल्ट एंड रिजल्ट क्या दिया? तो इसलिए बिहार में आगे की पॉलिटिक्स के लिए गुंजाइश काफ़ी है। लेकिन अभी जो वक्त है, अभी जो चुनाव आता दिख रहा है, आ गया है सिर पे, उसमें ऐसा कोई अल्टरनेट बनता नहीं दिख रहा है। आगे गठबंधन कैसा बनेगा, उसके सवाल कैसे होंगे, या नीतीश कुमार सरकार के फेल्योर्स, पंद्रह साल के फेल्योर्स का जवाब कोई आसान नहीं होता है, वो किस तरह से देते हैं। फिर बीजेपी के, के रिसोर्सेज का है, बीजेपी की तैयारी का है, इतना बढ़िया संगठन, इतनी तैयारी, इतने रिसोर्सेज, इनसे चुनाव जीता जा सकता है क्या?
चलिए, महागठबंधन अगर लीड भी करता है तो क्या तेजस्वी को नेता के तौर पर स्वीकार करेगा महागठबंधन मुख्यमंत्री के तौर पे?
देखिए, जिस दिन तेजस्वी को महागठबंधन नेता बना देगा, उस दिन वो अपने पाँव पे एक तरह से कुल्हाड़ी मारेगा। उस दिन नीतीश कुमार को लीड हो जाएगा। नीतीश कुमार कितना भी फेलियर हों, वो अभी भी लालू यादव और उनके परिवार के राज पे भारी पड़ते हैं। तो अगर, और तेजस्वी की कमाई अभी लालू यादव के बेटे से ज़्यादा कुछ भी नहीं है, उनकी कुल कमाई यही है कि वो लालू यादव के बेटे हैं। उन्होंने कुछ ऐसा करके अभी तक नहीं दिखाया, इस संकट में भी नहीं दिखाया है, उसके पहले भी नहीं दिखाया, थोड़े दिन मंत्री थे उसमें भी नहीं दिखाया। तो ये अगर करता है महागठबंधन तो वो अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारेगा। और ये जब चुनाव हो रहा था 2009 का, जिसमें चार का, जिसमें नीतीश कुमार जीते, मई वाला चुनाव में त्रिशंकु विधानसभा बनी और अक्टूबर वाले चुनाव में जीते थे, उस वक्त भी ये गलती हुई थी। उस समय अगर लालू यादव ने ये कन्फ्यूजन रखा होता कि रामविलास जी को भी हम मौका दे सकते हैं, किसी दलित को दे सकते हैं, किसी मुसलमान को दे सकते हैं, हम भी बन सकते हैं, तो शायद नीतीश कुमार से बढ़िया लड़ते। लेकिन उस समय उन्होंने ये गलती की कि लालू वर्सेज नीतीश बनाया और उस लड़ाई में फिर लालू यादव कहीं टिकने वाले नहीं। तो अगर ये गलती इस बार महागठबंधन करता है तो उसको भारी पड़ेगा। बाद में कौन बनता है, अगर आरजेडी के ज़्यादा एमएलए जीतेंगे, जो उसको ज़्यादा सीटें मिलेंगी, तो उनका क्लेम बनेगा। लेकिन अगर पहले प्रोजेक्ट होंगे तो मुझे लगता है वो सेल्फ डिफीटिंग होगा और वो काफ़ी नुकसान करेगा।
आपने कहा सबसे ज़्यादा सीटें मिलेंगी ही आरजेडी को, यानी कि आपको लगता है कि सबसे बड़ी पार्टी के तौर पे अभी भी आरजेडी ही उभर के आएगी?
नहीं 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 नहीं, सबसे ज़्यादा सीटें महागठबंधन में।
महागठबंधन।
अगर सीटों का बंटवारा होता है तो सबसे ज़्यादा सीटों पे आरजेडी का ही दबाव बनेगा और वो सबसे ज़्यादा सीटों पे लड़ेंगे। अगर जीत होती है महागठबंधन के तौर पे फिर तो फिर उनका नंबर सबसे ज़्यादा होगा और फिर उनके एमएलए अगर चाहेंगे तो उनको बनवा सकते हैं। लेकिन अगर ये रहा कि हम किसी दलित को भी अवसर दे सकते हैं, किसी मुसलमान को भी अवसर दे सकते हैं, किसी अगड़े को भी दे सकते हैं कि अगर काबिल कोई अगड़ा आया तो हम उसको भी चांस देंगे, तेजस्वी भी बन सकते हैं। तो अगर इस किस्म का एक अस्वस्थता रही तो इन सारे ग्रुप्स के लोग होल्ड लगा के हो सकता है सपोर्ट करें। अगर ये क्लियर हो जाएगा कि ये पक्ष जीता तो अब तो इसी को बनाना है, तो फिर नीतीश कुमार के मुकाबले वो चेहरा कमज़ोर है।
तीन बड़ी पार्टियां हैं अगर मोटे तौर पे देखा जाए बिहार में इस वक्त, बीजेपी है, जेडीयू है और आरजेडी है। नीतीश कुमार ने पिछला चुनाव आरजेडी के साथ लड़ा, इस चुनाव में वो फिर बीजेपी के साथ हैं। आएंगे बीजेपी के साथ लड़ेंगे चुनाव या नहीं लड़ेंगे ये अलग बात है। पिछले चुनाव में जो बीजेपी आरजेडी का कैडर वोट था, उनका जो जातिगत समीकरण, माय समीकरण जो चलता है वो रहा। इस चुनाव में जो परेशानियां पिछले कुछ दिनों से नीतीश कुमार देख रहे हैं, सुशांत सिंह राजपूत पे फिर मैं लौटता हूं कि क्या वो साढ़े चार पाँच परसेंट जो भूमिहार राजपूत वोट बैंक है उसको निशाने पर रखकर या उसको ध्यान में रखकर सुशांत के मामले में एक तरीके से नीतीश कुमार ने ये पूरा एक तरीके से मतलब ये गेम खेला है, या सुशांत के मामले में 45 दिन बाद जो बिहार में एफआईआर हुई और बिहार सरकार जिस तरीके से सुशांत के मामले को लेकर के आगे बढ़ रही है, बिहारी लड़का था लेकिन कहीं ना कहीं एक राजनीति भी दिख रही है, उसके पीछे वोट बैंक की भी राजनीति जो मैं समझ पा रहा हूँ, आपको भी यही लगता है?
देखिए, वोट बैंक की पॉलिटिक्स लेकिन खाली मेरे ख्याल से राजपूत वोट का नहीं है। राजपूत वोट के बारे में नीतीश कुमार या लालू यादव या मैं और आप सबको मालूम है कि राजपूतों का वोट बिहार में एक मुश्त कहीं नहीं जाता है। पिछले काफ़ी समय से राजपूत अपने बिरादरी के उम्मीदवारों के पक्ष में वोट देते हैं, चाहे वो लालू की तरफ से आए, नीतीश की तरफ से आए। मैंने इस चुनाव तक भी, अभी तक भी ये हुआ है कि राजपूत वोट एक तरफ, एक तरफा नहीं, हाँ वोट देते हैं, हाँ उस तर, उस तरह का कमिटमेंट नहीं है।
कैंडिडेट देख देख करके बदलते रहते हैं, यहाँ कैंडिडेट बीजेपी का है तो राजपूत उधर गए, इस तरीके से।
तो अगर आ भी गए मान लीजिए सुशांत के नाम पे सारे राजपूत उस तरफ, तो वो वोट बहुत ज़्यादा नहीं है। तो सुशांत का मामला सिर्फ राजपूत वोट के लिए नहीं उठाया जा रहा है या सिर्फ अगड़ा वोट के लिए नहीं उठाया जा रहा है, वो नौजवानों के लिए उठाया जा रहा है। और बिहार में अब पूरी एक नई पीढ़ी आ चुकी है इस पिछड़ा राज के समय, जो मैं बार बार कह रहा हूँ कि जाति धर्म की पॉलिटिक्स से एक तरह से पक गए हैं। पिछड़ा बच्चा भी अगर आया है तो उसको भी कॉलेज की पढ़ाई, स्कूल की पढ़ाई, कोचिंग सेंटर, हेल्थ सर्विस सब उसको भी अखरता है कि भाई सारी दुनिया में आखिर सबसे घटिया दवाएं बिहारी में क्यों बिक रही है, सबसे अस्पताल की दुर्गति बिहारी में क्यों है। तो ये ऐसा नहीं है कि उसको नहीं अखरता अगड़ा होने से और पिछड़ा होने से किसी को। तो अब चीज़ें इससे ऊपर जाती दिख रही हैं। नौजवानों में मंदिर का क्रेज़, मंडल का क्रेज़ धीरे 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 नीचे आया, सुशांत का क्रेज़ अभी है। तो ये मामला सिर्फ राजपूतों का नहीं है, ये मामला नौजवानों का है कि नए बच्चों का सेंटिमेंट अगर इस सवाल से, और ऐसा केस भी संजोग से है जो सबके सेंटिमेंट को झकझोरता है, तो उसके लिए ये इतनी कोशिश है। और सिर्फ बिहार सरकार नहीं है, इसमें पूरे केंद्र सरकार की भी दिलचस्पी है। तुरंत एफआईआर होना, नीतीश कुमार खुद से एफआईआर कराते हैं, सेंटर ने एफआईआर होने के पहले ईडी से रेड कराना शुरू करा दिया। अभी सीबीआई पे सुप्रीम कोर्ट का फैसला हो उसके पहले सीबीआई ने पूछताछ शुरू कर दी। तो इतनी रुचि लेना सिर्फ नीतीश कुमार के कहने से नहीं होगा, ये कहीं ना कहीं सेंटर की भी बात। और उनको भी लगता है कि लोकसभा में अगर मोदी का चेहरा सामने था तो उनके नाम पर वोट मिल गया, तो इस बार विधानसभा में मोदी के नाम पे उतना वोट पाना और उस तरह से वोट पाना मुश्किल होगा। पिछले लोकसभा में भी ये हुआ था और पिछले विधानसभा में भी पलटा था बिहार, तो कहीं इस बार भी ना पलटे, तो इसकी चिंता है सुशांत के पीछे। सुशांत की के पीछे राजपूतों भर की चिंता नहीं है।
सिर्फ राजपूतों भर की चिंता नहीं है, और मोदी ये बात जानते हैं, पिछले चुनावों से वो देख चुके हैं कि यूथ के दम पे मोदी ने बहुमत हासिल किया है। 18 साल के ऊपर के जो युवा हैं, जो वोटर्स हैं, उन वोटर्स पर पार्टी ने, बीजेपी ने, स्पेशली नरेंद्र मोदी की ये रणनीति रही कि उन्होंने उस पर फोकस रखा और उसको अपने पाले में लिया। अरविंद सर कह रहे हैं कि बिहार बदलने वाला है। बिहार में जो युवा हैं वो मंदिर, मंडल और कमंडल की राजनीति से अब ऊपर उठ करके और विकास की तरफ देख रहे हैं। और ऐसे में सुशांत सिंह राजपूत एक इमोशनल एक एक फोर्स हो सकता है युवाओं को अपनी तरफ कब्जे में करने का। फ़ायदा नीतीश को हो, बीजेपी को हो, रणनीति हो, बिहार सरकार को अगर फ़ायदा मिलेगा तो जाहिर सी बात है कि बीजेपी और नीतीश कुमार को मिलेगा और चुनाव में ये वोटर को लुभाने में बहुत काम आएगा। शायद इसीलिए सुशांत सिंह राजपूत का मामला इतने तरीके से और बहुत सलीके से बिहार सरकार आगे लेकर के चल रही है। हम लगातार इस तरह की बातें बड़े पत्रकारों के साथ, बड़े नेताओं के साथ और जो भी बिहार की जो गतिविधियां रहेंगी, चुनावी गतिविधियां रहेंगी, उनके विश्लेषण के साथ आपसे मिलते रहेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube चैनल The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।